हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Pabbly Hindi पे। तो आज की हमारे इस वीडियो का टॉपिक है म्यूजिक क्लासेस की पेमेंट होने पर ऑटोमेटिकली WhatsApp मैसेज सेंड करें। तो यहाँ पे हम चाहते हैं कि जब भी हमें अपने Razorpay अकाउंट पे एक नया पेमेंट रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली हम पेमेंट करने वाले यूजर को एक WhatsApp मैसेज सेंड करें। तो यहाँ हमें दो एप्लीकेशंस दिखाई दे रही है। पहली है Razorpay जो कि एक ऑनलाइन पेमेंट गेटवे है, और दूसरा है WhatsApp जिसे आप सभी जानते हैं एक बहुत ही पॉपुलर चैट एप्लीकेशन है। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए दोस्तों कि मैं कोई म्यूजिक टीचर हूँ जो कि ऑनलाइन Music Classes ले रहा है, एंड then उन म्यूजिक क्लासेस की जो फीस है उसे अपने स्टूडेंट से रिसीव करने के लिए मैं Razorpay का यूज़ कर रहा हूँ। और साथ ही साथ मैं चाहता था कि जब भी मुझे कोई स्टूडेंट Razorpay पे पेमेंट सेंड करे, यानी कि मुझे Razorpay पे एक नया पेमेंट रिसीव हो, तो मैं पेमेंट करने वाले यूजर को एक WhatsApp मैसेज सेंड करूँ। लेकिन इस पूरे प्रोसेस को करने के मेरे पास दो तरीके थे। पहला है मैनुअल तरीका, जिससे कि मैं अपने Razorpay अकाउंट पे आने वाले एक एक पेमेंट की डिटेल्स लूँ Razorpay अकाउंट से, एंड then manually एक एक यूजर को WhatsApp पे मैसेज सेंड करूँ। लेकिन नंबर ऑफ यूजर्स काफ़ी ज़्यादा होने के कारण मेरा ये जो मैनुअल प्रोसेस है ये काफ़ी रेपिटेटिव और टाइम कंज्यूमिंग है। तो यहाँ मैंने चुना है दूसरा तरीका, जो कि एक Automation सेटअप करने का। अब आप पूछेंगे कैसा Automation? तो एक ऐसा Automation दोस्तों जिससे कि जब भी मेरे Razorpay अकाउंट पे एक नया पेमेंट रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली हम पेमेंट करने वाले यूजर को एक WhatsApp मैसेज सेंड कर देंगे। लेकिन इस Automation को सेटअप करने में एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, वो ये कि Razorpay और WhatsApp इन दोनों का ही आपस में कोई डायरेक्ट लिंक, कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है, कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है जिससे कि हम कुछ इस तरीके का Automation कर सकें। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज हम जिस सॉफ्टवेयर का यूज़ करेंगे उसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect basically एक Automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से हम Razorpay और WhatsApp इन दोनों को आपस में इंटीग्रेट करेंगे, आपस में कुछ इस तरीके से कनेक्ट करेंगे कि हम ये पूरा Automation सेटअप कर सकें। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो में सिखाए जाने वाले Automation की सबसे खास बात यह है कि इस Automation को करने के लिए हमें किसी भी तरीके की कोडिंग या प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी इस पूरे Automation को बहुत ईजिली सेटअप कर सकता है। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको इस Automation का एक रियल टाइम एग्जाम्पल मेरी अपनी स्क्रीन पे।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये है मेरा Razorpay का पेमेंट पेज, जिस पे मैं अपने Music Classes की पेमेंट रिसीव करता हूँ। तो जब भी कोई यूज़र, जब भी कोई स्टूडेंट इस पेमेंट पेज पे आके यहाँ अपनी डिटेल्स फिल करेगा और यहाँ से मेरे Music Classes के लिए पेमेंट करेगा, तो ऑटोमेटिकली उसके मेंशन किए गए नंबर पर हम एक WhatsApp मैसेज सेंड कर देंगे। तो चलिए इसे एक बार हम टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक यूज़र की डिटेल्स एंटर की है, जिसका फर्स्ट नेम है आकाश बेलकर, सॉरी जिसका नेम है आकाश बेलकर, यह उसका ईमेल एड्रेस, उसका फ़ोन नंबर, पेमेंट का अमाउंट और जो प्रोडक्ट है ऑनलाइन म्यूजिक क्लास वो प्रोडक्ट। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ पे पे, एंड then मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ एक टेस्ट पेमेंट डिटेल्स, एक टेस्ट कार्ड की डिटेल्स एंटर करता हूँ यहाँ पे पेमेंट पे।
एंड पे। तो क्यों, क्योंकि एक टेस्ट पेमेंट है इसलिए Razorpay मुझसे पूछ रहा है कि मैं ये पेमेंट सक्सेस करना चाहता हूँ या फेल। तो हम चाहते हैं ये पेमेंट सक्सेस हो, तो मैं यहाँ पे सक्सेस पे क्लिक करता हूँ। और जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो पेमेंट हमने किया है ये सक्सेसफुल हुआ है। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं इस यूज़र के मेंशन किए गए नंबर के WhatsApp अकाउंट पे और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या उस यूज़र को WhatsApp पे कोई मैसेज रिसीव हुआ है या नहीं। तो हम आते हैं यहाँ WhatsApp पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि अभी-अभी एकदम रियल टाइम में ऑटोमेटिकली हमारे पेमेंट करने वाले, हमारे Razorpay पेज पे पेमेंट करने वाले यूज़र को हमने एक WhatsApp मैसेज सेंड किया है जो कहता है हाय आकाश बेलकर, यानी कि हमारे यूज़र का, हमारे पेमेंट करने वाले स्टूडेंट का नाम। This is a confirmation that we have just received your secure online payment for online music classes. और हमारा बाकी का मैसेज। तो आप सोच रहे होंगे दोस्तों, ये मैंने कैसे किया, कैसे मैंने अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे पेमेंट करने वाले स्टूडेंट को ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में एक WhatsApp मैसेज सेंड किया। तो मैं आपको बता दूं, ये जो पूरा प्रोसेस है, ये जो पूरा Automation हम, हमने अभी अभी देखा, इसे मैंने सेट किया है तीन सिंपल स्टेप्स में, जिसमें हमारा फर्स्ट स्टेप है connect Pabbly Connect to Razorpay with the help of webhook URL. तो सबसे पहले हम जाएंगे Pabbly Connect में और वहां से मिले वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम Razorpay और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट करेंगे। फिर आती है हमारी सेकंड स्टेप जो है collect the data from Razorpay in Pabbly Connect. तो हमारी सेकंड स्टेप के लिए हम जाएंगे अपने Razorpay के उस पेमेंट पेज पे जो हमने क्रिएट किया है पेमेंट्स रिसीव करने के लिए, एंड then उस पेमेंट पेज पे एक टेस्ट पेमेंट क्रिएट करेंगे ताकि उस टेस्ट पेमेंट होने का जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। उसके बाद आती है हमारी थर्ड और फाइनल स्टेप जो है send the same data to Wati for sending messages on WhatsApp. तो यहाँ पे मैं बता दूं आपको कि WhatsApp हमें डायरेक्टली मैसेज सेंड करने की परमिशन नहीं देता, इसलिए इस वीडियो में हम यूज़ करेंगे वाटी का, जो कि WhatsApp का एक ऑफिशियल एपीआई सॉफ्टवेयर है। तो हमारी थर्ड वीडियो, थर्ड स्टेप में जो डेटा हमने Pabbly Connect में कलेक्ट किया है, हम उस सेम डेटा को सेंड करेंगे वाटी को, ताकि वाटी के थ्रू हम अपने जो पेमेंट करने वाले स्टूडेंट्स हैं उन्हें WhatsApp मैसेज सेंड कर सकें। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपनी फर्स्ट स्टेप और चलते हैं Pabbly Connect पे। तो सबसे पहले हम आएंगे अपने ब्राउजर में और यहाँ सर्च करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. Pabbly dot com पे आते ही हम जाएंगे प्रोडक्ट्स पे और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। अब हमें यहाँ दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, एक है साइन इन, दूसरा है साइन अप फ्री। क्योंकि मेरा Pabbly Connect पे ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं करता हूँ साइन इन। आप साइन अप फ्री पे क्लिक करके दो मिनट में Pabbly Connect पे अपना फ्री अकाउंट बना सकते हैं। इसके बाद हम नीचे जाएंगे कनेक्ट पे और क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पे।
एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का डैशबोर्ड। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे एंड देंगे इस वर्कफ्लो को एक नाम। तो मैं इस वर्कफ्लो का नाम दे देता हूँ Razorpay to WhatsApp, Razorpay to WhatsApp and then click करते हैं क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही अब हमें यहाँ पे दो विंडोज दिखाई दे रही हैं। पहली है ट्रिगर विंडो, दूसरी है एक्शन विंडो। तो अब आप मुझसे पूछेंगे कि ट्रिगर और एक्शन क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो तो कॉन्सेप्ट्स है, वो तो प्रिंसिपल्स है जिस पे ये पूरा Automation काम करता है। जिसमें ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है डू दिस, यानी कि ऐसा करे, जब ऐसा हो ऐसा करे। तो आज के हमारे इस वीडियो के यूज़ केस में जब भी हमारे Razorpay पे एक नया पेमेंट रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली पेमेंट करने वाले स्टूडेंट को एक WhatsApp मैसेज सेंड करे। तो चलिए हम चलते हैं पहले अपने ट्रिगर विंडो की तरफ और यहाँ चूज ऐप्स में सर्च करते हैं आज का हमारा पहला एप्लीकेशन जो है Razorpay. Just a second, Razorpay and then trigger event में हमें यहाँ पे कई सारे ट्रिगर इवेंट दिखाई देते हैं, जिसमें से हम आज जो ट्रिगर इवेंट यूज़ करेंगे वो है पेमेंट कैप्चर्ड, क्योंकि हम चाहते हैं कि जब भी हमारे Razorpay अकाउंट में एक नया पेमेंट कैप्चर हो तो Razorpay हमें उस पेमेंट का डेटा सेंड करे। तो अपना ट्रिगर इवेंट सेलेक्ट करने के बाद Pabbly Connect ने दिया हमें एक वेबहुक यूआरएल। तो इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम Razorpay और Pabbly Connect इन दोनों को आपस में कनेक्ट करेंगे। और ये प्रोसेस हम कैसे करेंगे ये पढ़ते हैं हम इसके नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस पे। तो यहाँ पे कह रहा है log into your Razorpay dashboard and navigate to settings, then webhooks, click on setup webhooks. तो बेसिकली हमें कह रहा है कि हम अपने Razorpay अकाउंट के डैशबोर्ड पे जाएं एंड देन सेटिंग्स में जाके वेबहुक्स में कहीं इस वेबहुक यूआरएल को यूज़ करें। तो चलिए दोस्तों अपन चलते हैं अपने Razorpay अकाउंट के डैशबोर्ड पे एंड वहाँ चल के समझते हैं कि ये जो पूरा कनेक्शन Razorpay और Pabbly Connect के कनेक्शन का जो प्रोसेस है ये हम कैसे करेंगे। तो हम आते हैं अपने Razorpay अकाउंट के डैशबोर्ड पे। ये रहा मेरा Razorpay अकाउंट का डैशबोर्ड। मुझे यहाँ लेफ्ट साइड पे कई सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से स्क्रॉल डाउन करके मुझे सेकंड लास्ट ऑप्शन दिखाई देगा सेटिंग्स का। तो हम जाएंगे सेटिंग्स पे एंड देन यहाँ पे मुझे सेटिंग्स पे आने के बाद यहाँ चार ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से हम जाएंगे वेबहुक्स पे। तो वेबहुक्स पे क्लिक करते ही हमें यहाँ राइट साइड पे टॉप पे एक ऑप्शन दिखाई देता है ऐड न्यू वेबहुक का। तो हम क्लिक करेंगे ऐड न्यू वेबहुक पे एंड देन हमारे पास यहाँ एक डायलॉग बॉक्स खुल चुका है जो हमसे मांग रहा है वेबहुक यूआरएल। तो जैसे कि आपको याद होगा कि Pabbly Connect ने दिया था हमें एक वेबहुक यूआरएल। तो Pabbly Connect से इस वेबहुक यूआरएल को यहाँ पे करते हैं कॉपी एंड देन इस सेम वेबहुक यूआरएल को यहाँ पे हमारे Razorpay अकाउंट पे करते हैं पेस्ट।
इसके बाद सीक्रेट और अलर्ट ईमेल, इन दोनों को मैं अवॉइड करता हूँ एंड then at last आता हूँ एक्टिव इवेंट्स पे। तो यहाँ पे एक्टिव इवेंट्स में हमें कई सारे एक्टिव इवेंट्स दिखाई दे रहे हैं, लेकिन हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे पेमेंट कैप्चर्ड पे, क्योंकि हम चाहते हैं, जैसे कि हमने ट्रिगर इवेंट पे भी ध्यान दिया था कि हम चाहते हैं कि जब Razorpay में एक हम एक पेमेंट नया रिसीव हो, एक नया पेमेंट कैप्चर हो, तो उसका डेटा Razorpay Pabbly Connect को सेंड करें। तो पेमेंट कैप्चर्ड ये एक्टिव इवेंट सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ क्रिएट वेबहुक पे एंड then दोस्तों क्रिएट वेबहुक पे क्लिक करते ही हमारे इस Automation को सेटअप करने का जो पहला स्टेप था, जो कि था हमारे Razorpay अकाउंट और हमारे Pabbly Connect अकाउंट को आपस में कनेक्ट करने का, वो होता है कंप्लीट। अब हम आते हैं अपनी दूसरी स्टेप की तरफ, जिसमें कि हमें अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे एक पेमेंट टेस्ट पेमेंट क्रिएट करना होगा, ताकि उस टेस्ट पेमेंट क्रिएशन का जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में रिसीव कर सके, कलेक्ट कर सकें। और जैसा कि हम Pabbly Connect में देख सकते हैं कि यहाँ पे ही हमें दिखा रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स, यानी कि Pabbly Connect इस वेबहुक के थ्रू कुछ रिस्पॉन्स, कुछ डेटा रिसीव करने के लिए वेट कर रहा है। तो हम आते हैं अपने Razorpay अकाउंट पे, जाते हैं पेमेंट पेजेस पे एंड then यहाँ पे मेरे पास वो पेमेंट पेज है म्यूजिक क्लासेस का। मैं ओपन करता हूँ इसे, कॉपी एक न्यू टैब में। तो ये है मेरा वो पेमेंट पेज और यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ एक टेस्ट यूज़र की डिटेल्स, जिसके नंबर पे हम WhatsApp मैसेज सेंड करना चाहते हैं, यानी कि बेसिकली हम इस पेमेंट का, इस पेमेंट पेज पे पेमेंट होने का जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे एंटर करता हूँ एक यूज़र की डिटेल्स। तो यहाँ पे मैंने एक यूज़र की डिटेल्स एंटर की है जिसका नाम है शिवम खरे, यह उसका ईमेल एड्रेस, उसका फ़ोन नंबर, इस टोटल म्यूजिक क्लास की जो फीस है उसका अमाउंट 1299 एंड then ये जो प्रोडक्ट है वो है ऑनलाइन म्यूजिक क्लास, वो प्रोडक्ट। तो यहाँ पे हम फिर से क्लिक करते हैं पे पे, एंटर करते हैं फिर से एक टेस्ट कार्ड की details and then pay success. तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हमने अभी-अभी अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे एक पेमेंट क्रिएट किया, एक टेस्ट पेमेंट सबमिट किया है। तो चलिए चलते हैं दोस्तों Pabbly Connect पे और Pabbly Connect पे चल के देखते हैं कि क्या Pabbly Connect ने इस टेस्ट पेमेंट का जो डेटा है उसे कलेक्ट, कलेक्ट किया है या नहीं। तो हम आते हैं Pabbly Connect पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हम यहाँ रिस्पांस रिसीव्ड में नीचे देख सकते हैं कि Pabbly Connect ने अभी-अभी जो पेमेंट हमने अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे किया उसका डेटा यहाँ पे कलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पे हमें रिसीव हुआ है पे-, पेमेंट का अमाउंट, लेकिन दोस्तों जो पेमेंट था वो हमने ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ का किया था, लेकिन ये जो अमाउंट है इसमें हमें दो जीरो एक्स्ट्रा दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे हमने जो पेमेंट किया था वो twelve ninety nine point zero zero का था, लेकिन यहाँ पे हमें डेसिमल ना दिखते हुए दो जीरोस एक, एक सिंगल वैल्यू की तरह दिखाई दे रहे हैं।
तो ये मैं इसलिए हो रहा है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये जो हमें अमाउंट रिसीव हुआ है ये इंटरनेशनल फॉर्मेट में रिसीव हुआ है, जो कि डेसिमल पॉइंट्स को सपोर्ट नहीं करता। तो फिक्र चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके लास्ट के जो दो, दो जीरो जीरोस है, अगर हम चाहें तो हम इसे हटा भी सकते हैं। ये कि हटाने का प्रोसेस कैसे होगा, इसके लिए आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पे। तो इस वीडियो में अभी फिलहाल इस रिस्पॉन्स पे आगे बढ़ते हैं और हम यहाँ देख सकते हैं कि हमें पेमेंट करने वाले यूज़र की ईमेल एड्रेस रिसीव हुआ है यहाँ पे, साथ ही साथ उसका mobile number with country code and plus sign, उसके साथ उसका first name, last name, again mobile number as it is उसने एंटर किया था एंड किस प्रोडक्ट के लिए हमें रिसीव हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी जो इस Automation को, इस प्रोसेस को सेट करने की जो सेकेंड स्टेप थी, जो कि थी Razorpay में एक टेस्ट पेमेंट क्रिएट करके उस टेस्ट पेमेंट का जो डेटा है उसे Pabbly Connect में कलेक्ट करने की, वो भी होती है बहुत ही ईजिली कंप्लीट। लेकिन यहाँ पे जो हमें Razorpay से रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है, इसमें हमें कहीं भी हमें पेमेंट के जो प्रोडक्ट है, जिस प्रोडक्ट के लिए, जिस सर्विस के लिए पेमेंट किया गया है, उसकी डिटेल्स नहीं मिलती। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने अपने पेमेंट पेज पे एक एक्स्ट्रा फील्ड ऐड की थी प्रोडक्ट नेम की, जिसमें से मैंने सिर्फ एक ऑप्शन दिया था ऑनलाइन Music Classes, ताकि मुझे पता चल सके इस Automation में कि ये जो प्रोडक्ट पेमेंट हुआ है मेरे Razorpay अकाउंट पे वो किस प्रोडक्ट के लिए हुआ है। तो इस Automation को आगे बढ़ाने के लिए और जो जिन यूज़र्स ने स्पेसिफिकली ऑनलाइन Music Class के लिए ही पेमेंट किया है, सिर्फ उन्हें ही WhatsApp मैसेज सेंड करने के लिए हमें यहाँ पे नीचे अगले स्टेप पे एक फिल्टर ऐड करना होगा। तो मैं क्लिक करता हूँ ऐड एप्लीकेशन पे एंड then यहाँ एक्शन विंडो में चूज ऐप में सर्च करता हूँ फिल्टर। हम मैं सेलेक्ट करता हूँ फिल्टर। तो यहाँ पे जो सिलेक्ट लेबल है इसमें मैं सिलेक्ट करता हूँ ये जो लेबल है मेरा payload payment entity notes product name, तो इस लेबल को सिलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ मैं ड्रॉप डाउन में जाता हूँ, सिलेक्ट करता हूँ उस लेबल को। तो यहाँ पे मेरे पास है वो label payload payment entity product notes product name. तो यहाँ पे इस लेबल को सिलेक्ट करता हूँ और जो इस लेबल की वैल्यू है ये इक्वल होगी ऑनलाइन Music Class इसके, तो ही ये जो Automation है ये इसके आगे बढ़ेगा। तो इस फिल्टर में हमने बताया है कि अगर पेमेंट करने वाले यूज़र ने जो पेमेंट प्रोडक्ट नेम है उसमें ऑनलाइन Music Class सेलेक्ट किया है तो ही ये जो Automation है आगे बढ़ेगा एंड then इस ऑनलाइन Music Class के लिए पेमेंट करने वाले यूज़र्स को ही हम WhatsApp मैसेज सेंड करेंगे। तो यहाँ पे इस वैल्यू को एंटर करने के बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ save and send test request पे और हम देख सकते हैं यहाँ पे जो कंडीशन है ये हमें ट्रू दिखा रहा है, क्योंकि जो हमने टेस्ट डेटा लिया है वो ऑनलाइन Music Class की पेमेंट के लिए ही लिया है, इसीलिए। तो यहाँ पे दोस्तों फिल्टर लगाने के बाद हम आगे बढ़ते हैं अपनी थर्ड और फाइनल स्टेप की तरफ, जो है इस पूरे डेटा डेटा को अब हम सेंड करेंगे वाटी को, ताकि वाटी के थ्रू हम WhatsApp मैसेज सेंड कर सकें। तो यहाँ हम क्लिक करते हैं ऐड एप्लीकेशन में। तो जैसे कि आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताया कि WhatsApp हमें डायरेक्टली मैसेज सेंड करने की परमिशन नहीं देता, इसीलिए इस वीडियो में हम यूज़ करेंगे वाटी का, जो कि WhatsApp का एक ऑफिशियल एपीआई सॉफ्टवेयर है, अपने पेमेंट करने वाले यूज़र्स को WhatsApp मैसेज सेंड करने के लिए। तो यहाँ पे चूज ऐप्स में हम सर्च करेंगे अब अगले स्टेप पे वाटी।
Just a second, Wati, and then यहाँ एक्शन इवेंट में सिलेक्ट करेंगे सेंड टेम्पलेट मैसेज और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही ये कह रहा है मुझसे अपना वाटी अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। तो हम जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन पे एंड then ये मुझसे मांग रहा है अपने वाटी अकाउंट का, मेरे वाटी अकाउंट का एपीआई एंड पॉइंट और एक्सेस टोकन। तो हम यहाँ नीचे के दिए गए इंस्ट्रक्शंस को एक बार पढ़ते हैं। तो ये हमें कह रहे हैं navigate to top on your Wati dashboard, click on hamburger icon, then click on API docs to find your API end point. तो यहाँ पे मुझे कह रहा है कि अपने वाटी डैशबोर्ड पे जाऊँ एंड then यहाँ पे कुछ स्टेप्स फॉलो करके एपीआई डॉक्स पे जाऊँ, जहाँ पे मुझे मेरा एपीआई एंड पॉइंट और एक्सेस टोकन मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको ले चलता हूँ अपने वाटी अकाउंट के डैशबोर्ड पे एंड वही चल के समझते हैं कि एपीआई एंड पॉइंट और एक्सेस टोकन को कलेक्ट करने का ये प्रोसेस हम कैसे करेंगे। तो ये है मेरे वाटी अकाउंट का डैशबोर्ड, जिस पे मैं अपने वाटी अकाउंट में लॉगिन करके आया हूँ। अब आप सोच रहे होंगे कि आप इस डैशबोर्ड पे कैसे आ सकते हैं। तो मैं आपको बता दूँ, वाटी, उस पर अकाउंट क्रिएशन का प्रोसेस, उस पर लॉगिन कर और साइन इन करके इस डैशबोर्ड पे आने का प्रोसेस और वाटी से रिलेटेड बाकी सारे इन्फॉर्मेशन की एक डिटेल्ड वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से उस लिंक पे क्लिक करके उस वीडियो को देखें, ताकि आप भी जान सके कि आप इस वाटी अकाउंट के, अपने वाटी अकाउंट के डैशबोर्ड पे कैसे आ सकते हैं। तो वाटी अकाउंट के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमें यहाँ ब्रॉडकास्ट के राइट साइड पे तीन बार्स दिखाई देते हैं, एक हैमबर्गर जैसा आइकन दिखाई देता है, हम करेंगे इन पे क्लिक एंड then यहाँ पे हमें कई सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसमें से हम क्लिक करेंगे एपीआई डॉक्स पे। एपीआई डॉक्स पे क्लिक करते ही यहाँ मुझे मिल चुका है मेरे वाटी अकाउंट का एक्सेस टोकन और एपीआई एंड पॉइंट। तो यहाँ से हम करते हैं इन्हें कॉपी एंड then अपने Pabbly Connect अकाउंट पे यहाँ करते हैं इन्हें एपीआई एंड पॉइंट को पेस्ट। इसके बाद सिमिलरली हम एक्सेस टोकन को भी करते हैं कॉपी एंड then इसे भी करते हैं अपने वाटी अकाउंट पे, सॉरी Pabbly Connect अकाउंट पे यहाँ पेस्ट एंड then हम क्लिक करते हैं सेव पे। तो सेव पे क्लिक करते ही दोस्तों हमने सक्सेसफुली अपना वाटी अकाउंट अपने Pabbly Connect अकाउंट के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है WhatsApp नंबर। तो यहाँ पे हमें इस फील्ड पे हमें एंटर करना है दोस्तों वो WhatsApp नंबर जिस पे हम WhatsApp मैसेज सेंड करना चाहते हैं। लेकिन इसके नीचे कुछ इंस्ट्रक्शंस भी दिए गए हैं, हम इसे एक बार पढ़ते हैं। तो यहाँ लिखा है enter a valid valid WhatsApp number with country code without plus sign. यानी कि दोस्तों ये हमसे मांग रहा है एक वैलिड WhatsApp नंबर, वो भी कंट्री कोड के साथ, लेकिन उसमें प्लस साइन नहीं होना चाहिए। तो हम एक बार जो हमें Razorpay से रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है उससे देखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है उसमें पेमेंट करने वाले यूज़र ने अपना WhatsApp नंबर तो एंटर किया है, लेकिन इसमें कंट्री कोड नहीं है। और जो कंट्री कोड के साथ हमें रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है उसमें कंट्री कोड के साथ साथ प्लस साइन भी है। तो यहाँ पे हम एक और स्टेप ऐड करेंगे हमारे Razorpay और वाटी के बीच में, जिसमें कि हम इस जो नंबर है हमारे जो पेमेंट करने वाले यूज़र का WhatsApp नंबर है, इसमें से इस प्लस साइन को रिमूव करेंगे और जो बाकी का नंबर, जैसे हमने वाटी वाटी ने हमसे जो बाकी का नंबर मांगा है, जो कि एक valid WhatsApp number country code के साथ, इसे एज इट इज़ रिसीव करेंगे। तो हम यहाँ स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं और वाटी से पहले दिए गए इस प्लस साइन को, ऐड एप्लीकेशन के साइन को क्लिक करते हैं एंड देन यहाँ चूज ऐप में हम सर्च करते हैं नंबर फॉर्मेटर, नंबर फॉर्मेटर और एक्शन इवेंट में हम सिलेक्ट करते हैं स्प्रेडशीट फॉर्मूलाज और क्लिक करते हैं कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक फार्मूला की फील्ड दिखाई दे रही है, जिस पे हम एक स्प्रेडशीट फार्मूला लगा सकते हैं और यहाँ हम नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शन के यहाँ हमें ब्लू कलर से दिख रहा है चेक फुल लिस्ट हियर। तो यहाँ पे इस वेब पेज पे हम देख सकेंगे वो हज़ारों स्प्रेडशीट फॉर्मूले जो कि हम Pabbly Connect में लगा सकते हैं, Pabbly Connect के इस स्प्रेडशीट फार्मूला के फंक्शन पे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे स्प्रेडशीट फार्मूला जिसका नाम है सब्सटीट्यूट। ये रहा सब्सटीट्यूट। हम यहाँ से यूज़ करेंगे इस सब्सटीट्यूट के फॉर्मूले को अपने WhatsApp नंबर यानी कि अपने रिस्पॉन्स में से उस प्लस साइन को रिमूव करने के लिए। तो यहाँ पे फॉर्मूला में मैं एंटर करता हूँ सब्सटीट्यूट एंड देन एक ब्रैक इस ब्रैकेट को करता हूँ ओपन एंड सब्सटीट्यूट का फॉर्मूला यूज़ करने के लिए हम पहले यहाँ पे मैप करेंगे वो नंबर जिसमें से हम प्लस साइन रिमूव करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे इस सामने दिए गए ब्रैकेट पे क्लिक किया एंड देन नीचे मिले ड्रॉप डाउन में Razorpay से जो हमें रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है उन रिस्पॉन्स में से सिलेक्ट कर लेता हूँ उस नंबर को जिसमें हमारे पास प्लस साइन के साथ country code and then user का WhatsApp नंबर है। तो इस नंबर को हम सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद हम यूज़ करेंगे कॉमा एंड देन हम डबल कोट्स के बीच में ऐड करेंगे प्लस साइन, क्योंकि हम इस नंबर में से इस प्लस साइन को रिमूव करना चाहते हैं। एंड देन इसके बाद डबल कोट्स एंड होने के बाद सेकंड डबल कोट के बाद हम फिर से लगाएंगे कॉमा एंड देन हम यहाँ पे एंटर करेंगे एक ब्लैंक डबल कोट्स। वो इसलिए कि सब्सटीट्यूट के फॉर्मूले के थ्रू हम यहाँ पे बता रहे हैं कि हम ये जो नंबर है इसमें से प्लस साइन को रिमूव करना चाहते हैं एंड इसे रिप्लेस करना चाहते हैं एक ब्लैंक चीज़ से, यानी कि एक ब्लैंक वैल्यू से, यानी कि हम इसे इसे रिमूव करना चाहते हैं, इसकी जगह कोई और वैल्यू ऐड करना नहीं चाहते हैं। तो ये सब्सटीट्यूट का स्प्रेडशीट फॉर्मूला यूज़ करने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे save and send test request पे और रिस्पॉन्स रिसीव में हम देख सकते हैं दोस्तों कि हमें यहाँ रिजल्ट के सामने यूज़र का WhatsApp नंबर रिसीव हो चुका है, वो भी कंट्री कोड के साथ बिना प्लस साइन के। तो यहाँ पे नंबर फॉर्मेटर की हेल्प से हमने एक स्प्रेडशीट फॉर्मूला का यूज़ किया, जिससे कि हमने जो रिस्पॉन्स में हमें प्लस साइन के साथ प्लस साइन और कंट्री कोड के साथ यूज़र का WhatsApp नंबर मिला था उसमें से प्लस साइन रिमूव कर दिया है। तो अब दोस्तों इस नंबर को, इस सेम WhatsApp नंबर को, सेम रिजल्ट को हम यहाँ मैप करते हैं अपने वाटी की विंडो पे, नीचे WhatsApp नंबर की फील्ड पे। सिंपली हम WhatsApp नंबर के सामने दिए गए इस फील्ड पे क्लिक करते हैं। लेकिन दोस्तों क्योंकि हमने यहाँ पे बीच में एक डेटा, एक रिस्पॉन्स ऐड किया है, तो हमें यहाँ पे मैपिंग के लिए डेटा नहीं दिखा रहा है। इसके लिए हम एक बार क्लिक करते हैं कनेक्टेड पे And then choose existing connection select करते ही वापस क्लिक करते सेव पे। तो एक बार फिर से हम ट्राई करते हैं। तो, तो यहाँ पे हमें मैविक के लिए डेटा रिसीव हो गया है। तो इसके बाद इस WhatsApp नंबर की फील्ड पे हम एंटर करते हैं नंबर फॉर्मेटर में स्प्रेडशीट फॉर्मूला यूज़ करने के बाद जो हमें नंबर मिला है उस नंबर को। इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है टेम्पलेट। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि वाटी के थ्रू WhatsApp मैसेज सेंड करने के लिए हमें कुछ टेम्पलेट्स क्रिएट करने होते हैं। ये टेम्पलेट्स बेसिकली कुछ नहीं, हमारे WhatsApp मैसेज ही होती है, मैसेजेस ही होते हैं जिसे हम सेंड करना चाहते हैं। तो ये टेम्पलेट्स देखने के लिए हम यहाँ अपने वाटी अकाउंट पे क्लिक करेंगे ब्रॉडकास्ट पे एंड जाएंगे यहाँ टेम्पलेट मैसेज पे। एंड टेम्पलेट मैसेजेस पे जाने के बाद हमें यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा न्यू टेम्पलेट मैसेज का। इस पे क्लिक करके आप जो WhatsApp ने मैसेज अपने यूजर्स को सेंड करना चाहते हैं आप उस WhatsApp मैसेज का एक टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। एंड then यहाँ पे एक टेम्पलेट क्रिएट करने के बाद उस टेम्पलेट को हमें अप्रूव कराना होता है फेसबुक से, जो कि WhatsApp की पेरेंट कंपनी है। तो जैसा कि आप यहाँ मेरे वाटी अकाउंट पे देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पे कई सारे टेम्पलेट्स हैं जो कि ऑलरेडी अप्रूव्ड है। तो यहाँ पे इनमें से आज हम जिस टेम्पलेट का यूज़ करेंगे उसका नाम है जस्ट सेकेंड मेंबरशिप कंफर्मेशन। यह है वो टेम्पलेट जिसका नाम आज यूज़ करेंगे। मैं आपको एक बार ये टेम्पलेट दिखाता हूँ कि टेम्पलेट एक्चुअली दिखता कैसा है। तो मैं आपको फिर से रिपीट कर दूं, ये टेम्पलेट कुछ नहीं दोस्तों, सिंपली वो WhatsApp मैसेज होते हैं जो अपने हम अपने यूजर्स को सेंड करना चाहते हैं। तो इस टेम्पलेट का नाम है मेंबरशिप कंफर्मेशन। इसकी कैटेगरी है अलर्ट अपडेट एंड लैंग्वेज है इंग्लिश लैंग्वेज में टेम्पलेट है। तो वाटी हमें अपने मैसेज टेम्पलेट के साथ साथ कुछ हेडर्स भी ऐड करने के ऑप्शन देता है, जिसमें हम चाहे तो कोई इमेज, कोई वीडियो या फिर कोई डॉक्यूमेंट जैसे कि कोई पीडीएफ डॉक्यूमेंट भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आती है हमारे मैसेज की बॉडी, यानी कि जो टेक्स्ट मैसेज जो हम सेंड करना चाहते हैं। तो कुछ इस तरीके का वो टेम्पलेट है दोस्तों जिसे हम सेंड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे टेम्पलेट में हाई के बाद यहाँ पे डबल कोट्स के बीच में लिखा गया है नेम। तो अब आप सोच रहे होंगे ये क्या है, तो मैं आपको बता दूं जो डबल कोट्स के बीच सामने आगे डबल कोट्स के बीच में नेम लिखा गया है, ये जो पूरी वैल्यू है ये एक वेरिएबल है। आसान शब्दों में समझा जाए तो ये वेरिएबल जो होता है एक बदलने वाली वैल्यू होती है। तो इन वेरिएबल्स को, इन बदलने वाली वैल्यूज़ को हम टेम्पलेट के अप्रूव कराने के बाद भी इन्हें बदलकर इनकी जगह कुछ और टेक्स्ट भी यूज़ कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो ये टेक्स्ट ऐड करने का प्रोसेस कैसे होगा ये हम वीडियो में आगे देखेंगे। फिलहाल के लिए हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं अपने Pabbly Connect अकाउंट पे अपना जो टेम्पलेट है जिसका नाम है मेंबरशिप अंडरस्कोर कन्फर्मेशन। तो हम आते हैं अपने Pabbly Connect अकाउंट पे और यहाँ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके हम देखेंगे वो सभी टेम्पलेट्स जो मेरे वाटी अकाउंट पे है, जैसे कि मैंने आपको अभी अभी दिखाया। तो यहाँ पे हम सर्च करते हैं मेंबरशिप, मेंबरशिप अंडरस्कोर कन्फर्मेशन। तो ये टेम्पलेट सेलेक्ट करने के बाद ये हमसे पूछ रहा है ब्रॉडकास्ट नेम कि इस WhatsApp मैसेज का जो ब्रॉडकास्ट है इसे हम क्या नाम देना चाहते हैं। तो मैं ऐसे नाम दे देता हूँ ऑनलाइन म्यूजिक क्लासेस।
तो मैंने अपने इस ब्रॉडकास्ट को अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऑनलाइन म्यूजिक क्लासेस ये नाम दिया है। आप चाहे तो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ और नाम दे सकते हैं। सिमिलरली आप चाहे तो मैंने अपने वाटी अकाउंट से अपने व्हाट्स अपने यूजर्स को WhatsApp मैसेज सेंड करने के लिए ये टेम्पलेट यूज़ किया है, लेकिन आप चाहे तो इसके अलावा अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ और टेम्पलेट यूज़ कर सकते हैं और उसमें जितने चाहे उतने वेरिएबल्स ऐड कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। देन हम आएंगे अपने Pabbly Connect पे एंड then at last हमें दिखाई देगा एक कस्टम पैरामीटर्स की फील्ड। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने जैसे आपको बताया कि जो हमने वेरिएबल्स ऐड किए हैं इन्हें बदलकर हम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ और टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस हम वाटी को बताएंगे इस कस्टम पैरामीटर्स के फील्ड पे कि हम इन वेरिएबल्स को बदल के क्या टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं। तो इसके लिए नीचे एग्जांपल में हमें यहाँ पे एक टैग दिखाई देता है, हम इसे करते हैं यहाँ से कॉपी, इसे करते हैं यहाँ कस्टम पैरामीटर्स की फील्ड पे पेस्ट, इसे एक बार क्लियर करते हैं। तो यहाँ पे डरने घबराने की कोई बात नहीं है दोस्तों, ये जो टैग है ये बहुत ही सिंपल सा टैग है जो हमसे सिर्फ दो चीज़ें पूछ रहा है। पहला ये पूछ रहा है नेम, जिसके सामने दिए गए डबल कोट्स के बीच में हमें एंटर करना है अपने वेरिएबल का नेम जिसकी जगह हम टेक्स्ट जिसे हम चेंज करना चाहते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे मेरे पहले वेरिएबल का जो नाम है वो है N A M E name, तो यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ N A M E name and then name के बाद ये मुझसे पूछ रहा है वैल्यू कि इस नेम का जो वेरिएबल है इसे चेंज करके हम क्या वैल्यू क्या टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं। तो वैल्यू के सामने दिए गए डबल कोट्स के बीच में हम एंटर करेंगे वो टेक्स्ट वो वैल्यू जिसे जो इस हम नेम की जगह पे ऐड करना चाहते हैं। तो हमें जो Razorpay से रिस्पॉन्स रिसीव हुआ था उसमें हम नीचे देख सकते हैं कि हमें पेमेंट करने वाले यूज़र का फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, यानी कि हमारे स्टूडेंट का फर्स्ट नेम और लास्ट नेम रिसीव हुआ था। तो यहाँ पे वैल्यू के सामने दिए गए डबल कोट्स के बीच में हम यहाँ नीचे ड्रॉप डाउन में से मैप कर लेंगे पेमेंट करने वाले यूज़र का फर्स्ट नेम एंड then उसके बाद स्पेस देने के बाद एक लास्ट नेम। तो है ना बहुत सिंपल सा टैग दोस्तों, जिसमें ये सिंपल सा टैग जिसमें हमसे ये सबसे पहले पूछता है हमारे वेरिएबल का नाम एंड देन वैल्यूज में पूछता है कि इस वेरिएबल को बदल के हम क्या टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास अपने टेम्पलेट में एक से ज़्यादा वेरिएबल है, तो जो नेम के वेरिएबल का जो सेकंड वेरिएबल है वो है क्लास अंडरस्कोर नेम का, कि किस चीज़ की मेंबरशिप के लिए मैं ये मैसेज सेंड कर रहा हूँ। तो यहाँ क्लास अंडरस्कोर नेम इस वेरिएबल को हम चेंज करना चाहते हैं, तो हम यहाँ आते हैं अपने वेरिएबल पे, इस क्लोज ब्रैकेट के बाद हम ऐड करते हैं कॉमा एंड देन फिर से पेस्ट करते हैं उस सेम टैग को, ब्लू इस टैग को करते हैं clear, just a second and yes यहाँ पे जो हमारा सेकंड वेरिएबल था जिसका नाम था क्लास अंडरस्कोर नेम, तो हम यहाँ पे वेरिएबल के नेम में एंटर करते हैं class underscore name and then क्योंकि हम म्यूजिक क्लास की पेमेंट रिसीव कर रहे हैं तो यहाँ पे वैल्यू के सामने दिए गए डबल कोट्स में मैं एंटर कर देता हूँ ऑनलाइन म्यूजिक क्लास।
online music class. इसके बाद दोस्तों हमारे इस टेम्पलेट में एक और वेरिएबल, थर्ड हमारा लास्ट वेरिएबल जिसका नाम है वेबसाइट अंडरस्कोर लिंक। तो यहाँ पे हम आते हैं इस पब्लिक अपने Pabbly Connect अकाउंट पे, इस क्लोज ब्रैकेट के बाद ऐड करते हैं कॉमा, फिर से पेस्ट करते हैं सेम टैग को, इसे करते हैं एक बार क्लियर। तो यहाँ पे नेम के सामने एंटर करते हैं website underscore website underscore link. तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे अपनी वेबसाइट की लिंक एंड then value के सामने दिए गए डबल कोट्स में हम एंटर करते हैं अपने वेबसाइट के लिंक। तो एग्जांपल के लिए मैं ले लेता हूँ W W W dot demo dot com अपनी वेबसाइट के लिंक। तो यहाँ पे कस्टम पैरामीटर्स की फील्ड में अपने जो हमारे जो वेरिएबल्स थे हमने अपने वाटी अकाउंट के वाटी मैसेज के टेम्पलेट में ऐड किए थे, उन वेरिएबल्स को डिफाइन करने के बाद मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे रिस्पॉन्स मिला है जो हमें बता रहा है कि हमने अभी अभी इस मेंशन किए गए नंबर पर एक WhatsApp मैसेज सेंड कर दिया है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं इस नंबर के WhatsApp अकाउंट पे एंड ये वहाँ चल के देखते हैं कि क्या सच में हमें वहाँ पे कोई WhatsApp मैसेज रिसीव हुआ है या नहीं। तो हम आते हैं इस यूज़र के WhatsApp अकाउंट पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि अभी अभी हमें यहाँ पे एक WhatsApp मैसेज रिसीव हुआ है जो कहता है हाय शिवम खरे, यानी कि हमारी जो टेस्ट टेस्ट पेमेंट करते वक्त हमने जिस यूज़र का नाम एंटर किया था उस यूज़र का नाम। This is a confirmation that we have just received your secure online payment for online music classes and then बाकी का मैसेज। तो यहाँ पे दोस्तों हम देख सकते हैं कि जो पूरा Automation हमने सेटअप किया था ये सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो चलिए इसे एक बार हम टेस्ट करके देखते हैं। पहले हम आते हैं अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे, इसे करते हैं रिफ्रेश एंड then इस Automation को टेस्ट करने के लिए हम यहाँ पे एक यूजर के डिटेल्स एंटर करके यहाँ पे पेमेंट करते हैं एंड then देखते हैं कि क्या उसके मेंशन किए गए नंबर पर हमें ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में एक WhatsApp मैसेज रिसीव होता है या नहीं। तो हम यहाँ पे एंटर करते हैं एक यूजर की डिटेल्स। तो यहाँ पे मैंने एक यूज़र की डिटेल्स एंटर की है जिसका नाम है नितिन शर्मा, ये है उसका ईमेल एड्रेस, उसका फ़ोन नंबर, अमाउंट जो है वो है twelve one thousand two hundred ninety nine and then product name जो है online music classes, sorry online music class. इसके बाद मैं क्लिक करता हूँ पे पे, सिलेक्ट करता हूँ एक कार्ड, एंटर करता हूँ एक टेस्ट कार्ड के details, just a second, name, CVV, pay, success, तो जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं कि अभी अभी हमने एक टेस्ट पेमेंट, एक फिर से एक टेस्ट पेमेंट की है हमारे Razorpay के पेमेंट पेज पे। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं उस यूज़र के WhatsApp नंबर पे, जो नंबर हमने अभी एंटर किया था इस टेस्ट पेमेंट को करते करते वक्त, एंड then वहाँ चल के देखते हैं कि क्या सच में हमने जो Automation सेटअप किया है उससे ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में हमारे Razorpay के पेमेंट पेज पे पेमेंट करने वाले यूज़र को हम एक WhatsApp मैसेज सेंड कर देंगे। यानी कि जब भी हमारे म्यूजिक क्लासेस के लिए कोई एक यूज़र पेमेंट करेगा तो ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में हम उन्हें WhatsApp मैसेज सेंड कर देंगे। तो चलिए हम आते हैं अपने WhatsApp अकाउंट पे। और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हम यहाँ अभी अभी देख सकते हैं कि ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में हमने जिस यूज़र के डिटेल्स के साथ, जिन नंबर के साथ यहाँ पे एक अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे पेमेंट की थी, ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में हमें यहाँ पे एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो गया है जो कहता है हाय नितिन शर्मा, यानी कि उस यूज़र का name and rest of the message. यानी कि जो पूरा Automation हमने इस वीडियो में सेटअप करना सीखा है वो सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो चलिए एक बार आते हैं Pabbly Connect पे और एक बार ब्रीफ में समझते हैं कि हमने ये पूरा Automation कैसे सेटअप किया। तो सबसे पहले हम आए Pabbly Connect में और वहां से मिले वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हमने Razorpay और Pabbly Connect इन दोनों को आपस में कनेक्ट किया। उसके बाद हम गए अपने Razorpay के पेमेंट पेज पे एंड वहाँ पे एक टेस्ट पेमेंट सबमिट की ताकि उस टेस्ट पेमेंट का जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। उसके बाद एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट के लिए ही सिर्फ ये Automation सेंड हो, यानी कि जो म्यूजिक क्लास के लिए जो यूज़र पेमेंट कर रहे हैं सिर्फ उन्हें ही मैं ये मैं WhatsApp मैसेज Automation के थ्रू सेंड करूँ। ये मेक श्योर करने के लिए हमने यहाँ पे जो प्रोडक्ट नेम हमने की फील्ड हमने अपने पेमेंट पेज पे ऐड की थी वहाँ पे एक फिल्टर लगाया। उसके बाद नंबर फॉर्मेटर की हेल्प से हमने जो यूज़र का WhatsApp नंबर था उसमें से जो कंट्री कोड के साथ जो प्लस साइन था उस प्लस साइन को रिमूव किया एंड एट लास्ट इस सारे डेटा को हमने सेंड किया वाटी को, ताकि वाटी के थ्रू हम अपने म्यूजिक क्लासेस के लिए जो यूज़र पेमेंट कर रहे हैं उन्हें WhatsApp मैसेज सेंड कर सके। सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पर क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly Connect अकाउंट में क्लोन कर सकते हैं और इसे फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प या फीडबैक के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर या अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं इस लिंक पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, ऐसी कुछ Automation और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly Hindi को सब्सक्राइब करें। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू.